दोस्तो एमजोन के जंगल में तरह तरह के जानवर और पक्षी पाए जाते हैं जिन में कुछ जानवर और पक्षी इतने खूपसूरत होते हैं कि जिने देखकर आपको अपनी आँखों पर विश्वास नहीं होगा और आज के इस वीडियो में हम Amazon जंगल में पाय जाने वाले कुछ खूपशूरत पक्षियों को देखने वाले हैं नम्मर बन केस्टल न्यूस अंट्सराइब दोस्तो ये चिडिया दिखने में काफी खूपशूरत होती है ये पक्षि काफी खूपशूरत होने के साथ साथ काफी छोटे वी होते हैं इन पक्षियों का बजन आम तोर पर 30 ग्राम से 35 ग्राम के लगबग होता है दोस्तो इन पक्षियों में नर पक्षि का सिर्फ पूरी तरह से घने वालो वाला होता है जो दिखने में काफी अट्रेक्टिव और स्टालिस लगता है दोस्तो एमजोन के जंगल में तरह तरह के खुपसूरत पक्षी पाए जाते हैं उन्हीं में किंग वल्चर भी सामिल है ये पक्षी घंटों तक उड़ने में शक्षम होता है और ये पक्षी अपनी चौच और पंजों की मदद से काफी अच्छे तरीके से सिकार करता है दोस्तो इस पक्षी की नाक के उपर मास का एक छोटा सा तुकड़ा होता है जो इसे और भी खुपसूरत बना देता है नम्म थ्री पर आता है हाई सिंथ मको दोस्तो ये मको दुनिया के सबसे बड़े मको होते हैं ये लगबग 100 सेंटीमीटर तक बड़े हो सकते हैं और इनका बजन 3 से 4 किलोग्राम तक होता है दोस्तो ये मको पचास सालों तक जीवित रह सकते हैं ये मको जब आसमान में उड़ते ही तो ये काफी खुपचूरत दिखाई देते हैं नम्मर फोर क्रिस्ट बेकुट एमरिल्ड एमजोन जंगल की नदियों के आसपास रहने वाला ये बेहदी खुपचूरत पक्षी होता है क्योंकि इन पक्षियों का करल लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन का मिक्षर होता है ये पक्षी छोटे मोटे कीडे मकोडे खाकर अपना पेट बरते हैं दोस्तो इन पक्षियों का वज़न 3-4 ग्राम तक हो सकता है और ये छोटे से पक्षी दिखने में भी काफी प्यारे लगते हैं दोस्तो इस आल्व को देखने पर ऐसा लगता है कि इन भाई साब ने चस्मा पहन रखा है इनका वजन 480 ग्राम से 1070 ग्राम तक हो सकता है ये उल्लू काफी बड़े भी होते हैं इन उल्लू की आखें और इनका कलर इन्हें और भी खुपशूरत बना देता है दोस्तो एमाजन जंगल में पाए जाने वाले इन खुपशूरत पक्षियों की सुन्दर्टा और और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए